गुड मॉर्निंग मेडिया वैसे तो आपने अजली कक्षा में कविता चार समझ ली होगी मुझे आशा है कि आप अच्छी तरह से समझ गए होगे फिर भी प्रश्ण उत्र की सर्शर करने से पहले हम वापस एक बार अपनी कविता का अर्थ साराज समझने की कोशीश करते हैं तो पहले एक बार हम जली से कविता पढ़ लेते हैं और उनके माधियम से हम कविता का सार समझते हैं तो हमारी कविता है चान से थोड़ी से गप्पे इनके कवी है शम्शेर, बहादू, सिम्चि बचो हमेशा अपसे आपको एक ध्यान में रखना होगा कि आप जो भी पाड़ पड़े या कवीता पड़े वह कवीता या पाड़ के साथ-साथ उनके कवी या लेखा का नाम हमें पता होना चाहे क्योंकि ऐसे भी प्रशना आपकी परिक्षा में पुछे जा सकते है और हो सकता है कि हम कवीत के नाम के आदा से हमें थोड़े बहुत समझ में आ जाता है कि यह कवी है उसकी जो रचना है वो किस प्रकार से होगी तो यहाँ पर हम कवीता पड़ने जा रहे हैं गोल है खुब मगर आप सिर्ची नजर आते ही जरा, आप पहने हुए है कुल आकाश तारो जरू, सिर्थ मुँ खोले है अपना गोरा चिता गोल मटोल, अपनी पोशाग को फेलाए हुए चारो उस में आप कुछ तिर्ची नजर आती है जाने के से, खुब है गोकी, वाक्षिवर हमको बुद्धु ही निरा समझा है, हम समझते नहीं जिर्थे की आपको बीमारी है, अब गड़ते है, तो गड़ते ही चले जाते है, और बढ़ते है, यानि की बढ़ते ही चले जाते है, दम नहीं लेते है, जब तक बिल्कुल ही गोल न हो जाये, बिल्कुल गुल यह मरद आपका अच्छा ही नहीं होने में आता यह बिमारी आपकी सही होने में आती नहीं है अब वापस हम कविता का सार समझने के पार प्रशन के उतर की चर्चा करेगे जिसके कारण आप अपने हिसाब से प्रशन अपने कोपी में लिख सकते हो तो यहाँ पर हम कविता का सार समझते के चांड से थोड़ी सी गफ़े नामक कविता के रचेता कुन है शम्शीर बहादूर से हिची इस कविता में एक दस्ग्यारा साल की लड़की है जो चांड को देखकर अपने खटने बढ़ने के कारण की कलपना करती है कलपना करना यानि कि उनके बारे में सोचना कि चांड तो वास्तव में गोल है वास्तव में यानि कि हकीकन में वो गोल है कि तो तिर्चा दिखाए देता है वह हमें कि तिर्चा दिखाए दे रहा है चांड ने तारों से जड़ा हुआ आकाश रुपी कपड़ा पहन रखा हुआ है उसने क्या पहना है? तो कि आकाश रुपी कपड़े को उसने पहन रखा है इस कपड़े से वह केवल अपना गोरा चिता और गोल मटल मुँ दिखाई दे रहा है ऊस कपड़े से उसका सिर्फ क्या दिखाई दे रहा है? तो कि सिर्फ उसका मुद दिखाई दे रहा है और मुद के साहे तो गोरा है, चिता है, गोल है, मटल है चांड ने अपनी पोशा को चारों और फिला रखा हुआ है पता नहीं यह चांद फिरचा क्यों नजर आ रहा है लड़की चांद से कहती है कि तुमने मुझे बेवकुप समझ रखा है नादान समझ रखा है क्या मुझे नहीं पता कि आपको क्या है बीमारी है क्या मुझे सच पता नहीं कि तुम ऐसे क्यों दिखाए दे रहे हो दरसल में तुम्हें बिमारी है क्या है तुम्हें बिमारी है और ऐसे बिमारी हैं जो कभी भी जिसका कोई इलाज नहीं है इसलिए जब गढ़ते हैं तो गढ़ते ही चले जाते हो और बढ़ते हो तो बढ़ने ही लगते हो कब तक बढ़ते हो? तो कि जब तक पूरी तरीके से बढ़ने ही जाते है गोल नहीं हो जाते और जब तक पूरी तरीके से अद्रिश्य नहीं हो जाते हो तब तक तो तुम घड़ते ही चले जाते हो तुम तब तक दम नहीं लेते, रुकते नहीं, रुकने का नाम नहीं लेते हो जब तक पूरी तरीके से गोल नहीं हो जाते हो इस प्रकार लड़की चांद से थोड़ी सी बाते कर रही है और अपसी मन की इच्छा वो चांद के साथ व्यक्त कर रही है तो मेरे खाल से आपको यह कवीता अठी से समझ में आ गई होगी अब हम इनके प्रश्णा के उत्तर की सर्चा करते हैं और इनके बाद आपको वापस जो हमने पहले कवीता की हिसाब से किया था उसी तरह यहाँ पर भी थोड़ी थोड़ी कवीता पढ़कर उनके प्रश्णों के जवाब जिस से आपसे में वक्षित बढ़ाऊंगी वैसे आपको हल करने की कोशिश करने तो यहाँ पर इस कवीता से प्रश्णा अभ्यास में पहला क्वेशन है आप पहने हुए है कुल आकाश के माध्यम से लड़की कहना चाहती है की उसके बाद आपको दो पॉइंट दिये है की चांद स्तारों की जड़ी हुई चादर ओड़कर बेठा है या चांद की पुशाव चारों दिशाओं में फेली हुई है तुम किसे सही मानते हो मेरे ख्याल से मेरे पहले ही आपके पास उत्तर आ गया होगा कि आप किसे सही मान रहे हो तो यहाँ पर हम किसे सही मान रहे हैं कि चांद की पुशा चारों दिशाओं में फेली हुई है तब हम उसका उत्तर की सिसाओं से लिखेगे आप प्रशन पहले कि आप पहनी हुई एक कुल आकाश की मात्यम से लड़की कहना चाहती है कि चांड की पोशाख चारों दिशाओं में फेली हुई है इसके बाद इसमें प्रश्नत दो है कवी ने चांड से गप है किस दिन लगाए होंगे इस कवीता में आए बातों की मदद से अनुमान लगाओ और उसका कारण भी बताओ यहाँ पर आपको तेन पोइंट दिये गए है जैसे कि पुरुणिमा अस्तमी से पुरुणिमा के बीच में या प्रतमा से अस्तमी के बीच में प्रतमा यानि पहले दिन से आठ दिन के बीच वाले पार्ट में तो हम सब लोग जानते हैं कि चांड है वहाँ पूरी तरीके से गोल कब होता है तो एका दशी से पुरुणिमा के बीच में ही वहाँ पूरी तरीके से गोल होने की कोशिश करता है वदिन वदिन बढ़ता जाता है अस्तमे से पुर्णिमा तक के बीच हाँ यह हो सकता है क्यों हो सकता है क्योंकि यहाँ पर पूरी तरीके से नहीं बढ़ा है या पूरी तरीके से आधा भी नहीं है वो काफी बढ़ चुका है हम देखते हैं कि उस दिनों में चान करीबन आजीजी भी ज्यादा बढ़ गया होता है प्रत्रमाज से अस्टमी के बीच यह तो बिल्कुल नहीं हो सकता क्यों? क्योंकि प्रत्रमाज से अस्टमी के बीच चान आधा भी होता नहीं यानि कि पहले आठ दिन में वो आजा भी होता नहीं है परन्तों यहाँ पर तो प्रिश्ण है कि वो कैसा दिखा दे रहे हैं तो कि तीरिच्छा नजर आ रहा है तो हमें आप एक कुंसर्णमन लगा सकते हैं तो कविचान से गपे अस्तमी से पुर्णी मा के बीच में लगा रहे हैं किसे साथ से अस्तमी से पुर्णी मा के बीच में क्योंकि वो कैसा है तीर्चा है थोड़ी तीर्चे नजर आते हैं आपने उपर कविता में देखा होगा कि भै वो पूरी तरह के से गोल भी नहीं है या आधा भी नहीं है हलका असा तिर्षा है तो यहाँ पर हमने कविता में समझा है कि लड़की ने कहा है आप कुछ तिर्षी नजर आते हैं जाने खूब है गो की यहाँ थोड़े से तिर्षी नजर आते हैं आपकी गोला अभी पूरी हुई नहीं है हमको बुद्धु ही नेरा समझा है हमको नादान समझा है हम समझते नहीं आपको बिमारी है आप घड़ते हैं तो घड़ते जाते हैं और बढ़ते हैं तो बढ़ते जाते हो यानि कि इस कवीता के आधार पर इस पेरेग्राफ के आधार पर हम यह समझ सकते हैं कि यहाँ पर कवी नहीं चानते हैं यानि कि अस्तमी से पुरुणिमा की बीच में चांद है वह हमें दिखाय दे रहा है वह पूरी तरीके से गोल नहीं हुआ है वो तिर्चा है और यहाँ पर हम यह उतर लीख सकते हैं अब तीसरा क्वेशन है नई कवीता में तुक या चंद के बदले बीब का प्रयोग अधीक होता है बीम वह तस्वीर होती है जो शब्द को बढ़ते समय हमारे मन में उपरती है कई बार कुछ कवी शब्दों की ध्वनी की मदद से ऐसी तस्वीर बनाते है और कुछ कवी अक्षरों या शब्दों को इस तरह छापने पर बल देते हैं कि उनसे कई चित्र हमारे मन में बने हैं, इस कविता के अंतिम हिस्से में, अंतिम याने की आखरी भाग में, चार्द को एकदम गोल बताने के लिए कविन बिल्कुल शब्द, बिल्कुल, मैंने आपको बोला अचा कि वो कैसे बलाएं, और हर एक शब्द को हमें अलग करना है, तब ही हम उसके उपर उस शब्द के उपर अपना वजन दे सकते हैं, उस शब्द के बारे में हम बता सकते हैं, बिल्कुल शब्द के अक्षर को अलग-अलग करकी लिखा है, तुम, यानि कि आप इस कवीता के और किक शब्द को चित् आक्रिती देना चाहोगे कैसे आप पूरी कवीता में जोसे कि गोल मटोल गोरा चिता ऐसे शब्द को अपने धंग में लिखकर दिखाईए अपने हिसाब से ऐसे दो तिन शब्द जो है उसे ज्यादा भी अगर आप बना सकते हो तो आप बना सकते हो और इस तरीके से आप यह प्रश्णों के उत्तर अपने कोपी में लिखने की कोशिश करना बाकि कोई भी प्रोब्लेम हो आपको जो भी बात समझ में नहीं आई है उनके यह बिल्कुल ही चिंता मत करिए हम जब भी रूब रूब होगे उनके बारे में हम चर्चा करेगे और उनका हल बताने का उनका हल डूंदने की हम कोशिश करेगे तक तक के लिए आप यह कवीता का प्रश्णों उत्तर अपने कोपी में अगर आपके पास बूख नहीं है तो चिंता मत करिए आपको क्षा 5 की हिंदी से डबल्यू में भी लिख सकते उसके बाद जब हम अगली क्षा वापस वेकेशन के बाद मिलेगे तो वह अपने हिंदी क्लास वाप में लिखने की कोशिश करेगे और हाँ अगर जिस प्रिके से चान से गपी शिर्षक के आधार पर हम कविता पढ़ रहे है उसी तरह अगर आपके पास समय है तो कोई भी अच्छी से कविता आप इंटर्नेट से दून कर रखे उन्हें याद करने की कोशिश करेए ताकि जब भी हमारे हिंदी का रेचेटिशन आए आपको उस समय कविता याद चाजी पी जरूरत पढ़ेगी नहीं परन्त यह बात हमेशे अभ्याण में रखे कि आप जो भी कविता दून है वहाँ कोई न कोई विशे की उपर होनी चाहिए वहाँ हास्य कविता हो ब्यंग कविता हो या प्राक्षिक संदरे के बारे में बताना चाहते हो परन्तु उनका विशे है वहाँ सरन और अच्छा होना चाहिए जन्यवाज मैं आशा करती हूँ आपको यह कविता अच्छे से समझ में आ गई होगे अगले बार हम वापस में लेगे और उस समय हम नए विशे के बारे में चर्चा करेगे तेंक यू